Hello friends, welcome to yoga and ayurveda channel. हाँ जी फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आपके लिए नई जानकारी लेकर आई हूँ और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने मेरा चैनल Subscribe नहीं किया है तो इसे प्लीज़ Subscribe कर लीजिए। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं आम के फल के फ़ायदे के बारे में। आम को हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। यह एक मौसमी फल होता है जो गर्मियों में मिलता है। हमारे देश में बहुत तरह के आम पाए जाते हैं और इसमें बहुत सारे गुण होते हैं फ्रेंड्स, इसीलिए इसे हम फलों का राजा कहते हैं। आम बड़े, बूढ़े, बच्चे सभी को बहुत ही पसंद होता है। तो अब हम इसमें बात करेंगे आपसे कि इसमें ऐसे कौन-कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। आम में कई तरह के विटामिन्स जैसे A, B, C, vitamin D और ई पाया जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, इसमें thiamine, folate, iron, potassium, calcium, phosphorus, sodium, zinc, copper और सेलेनियम भी होता है। इसमें साथ ही प्रोटीन, फाइबर और कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आम का जो साइंटिफिक नेम है वो मैंगीफेरा इंडिका है? और आपको ये पता है क्या, जो कच्चा आम होता है उसमें विटामिन सी बहुत अधिक मात्रा में होता है और जब यही कच्चा आम पक जाता है तो इसमें विटामिन सी काफ़ी मात्रा में हो जाता है, जो हमारी आँखों के लिए बहुत ही हेल्दी होता है। कच्चे आम को फ्रेंड्स हम बहुत ही लिमिटेड मात्रा में खाते हैं, क्योंकि ज़्यादा कच्चा आम खाएंगे तो ये हमारे वात, पित्त और कफ तीनों दोषों को, अ, जो है वो डिस्टर्ब करेगा। तो हमेशा कच्चे आम को हमें थोड़ा सा खाना चाहिए। फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं कि जो अल्फांसो आम होता है वो सबसे महंगा आम होता है। आम स्वादिष्ट तो है ही, साथ में ये हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे इसके फ़ायदे के बारे में। आम में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो हमारे शरीर में कैंसर के सेल्स को बढ़ने से रोकते हैं। ये हमारे शरीर को breast cancer, colon cancer, prostate cancer जैसी ब-, खतरनाक बीमारियों से बचाते हैं। फ्रेंड्स, अ, जो कोलेस्ट्रॉल होता है हमारे में, कोलेस्ट्रॉल लेवल को ये बिल्कुल बैलेंस रखते हैं। आम में प्रचुर मात्रा में न्यूट्रास्यूटिकल मौजूद होते हैं जो कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करने में हेल्प करते हैं। फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं कि आम डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा आम होता है। जो देशी आम होता है, अ, जिसे हम चूस के खाते हैं, यह डाइजेशन से संबंधित जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं उसे दूर करता है और यह जल्दी डाइजेस्ट होने वाला होता है। इसमें एक लैक्सेटिव, अ, होता है जिसका मीनिंग होता है पेट को साफ़ करने वाला। तो इसमें एक ऐसा गुण होता है जिससे हमारा ये पेट साफ़ करता है और आम जो है वो फाइबर का भी बहुत अच्छा सोर्स होता है।
दोस्तों, इसका जो अगला फ़ायदा है वो है आँखों के लिए। आम हमारी आइज़ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आम में विटामिन ए भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जिससे कि हमारी जो आइज़ हैं वो हेल्दी रहती हैं। हमारे आइज़ में दो कैरोटेनाइड होते हैं, ल्यूटिन और जियाजेंथिन। आम को फ्रेंड्स जियाजेंथिन का एक सोर्स मानते हैं और हमारी आइज़ को हेल्दी रखने में जो बहुत ही हेल्प करता है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि यह याददाश्त को बढ़ाने में बहुत ही मदद करता है? आम में एक ग्लूटामिन एसिड होता है जो हमारी मेमोरी पावर को बढ़ाने का काम करता है। इसके सेवन करने से हमारे जो ब्लड सेल्स होते हैं वो काफ़ी एक्टिव रहते हैं। इसीलिए आम को खाने से हमारी जो याददाश्त होती है वो तेज होती है। आम जो है वो न्यूट्रिशन से भरपूर है, इसीलिए जो भी प्रेग्नेंट फीमेल्स हैं उनको आम ज़रूर खाना चाहिए। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आम हमें गर्मी से बचाता है? जी हाँ, अगर आपको लू लग गई है और लू से बचना है तो आप कच्चे आम का पन्ना बनाकर खाइए, इससे जो आपकी गर्मी है वो शांत होगी। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि सेक्स पावर को बढ़ाने के लिए भी आम बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। यह सेक्स पावर को बढ़ाता है। इसमें मौजूद विटामिन ई और जो बीटा कैरोटीन का जो मिश्रण होता है वो स्पर्म को डैमेज होने से बचाता है। दोस्तों, आम को, आम जो है वो दोनों तरीके से आप खा सकते हैं, वेट को कम करने के लिए भी और वेट को बढ़ाने के लिए भी। अगर आप एक लिमिटेड मात्रा में आम का सेवन करते हैं तो इससे वेट लॉस होता है, लेकिन अगर आप ज़्यादा आम खाएंगे, मैंगो शेक पियेंगे, स्मूदी पियेंगे तो इससे आपका वेट बढ़ेगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आम को एक लिमिट में इस्तेमाल करें आप तो इससे आपका वेट लॉस होगा, और अगर आपको अपना वेट बढ़ाना है तो आप इसको बहुत ज़्यादा खाइए, आप इसका मैंगो शेक बनाकर पीजिए तो इससे आपका वेट जो है वो बढ़ेगा। आम का जो अगला फ़ायदा है वो अस्थमा में, अस्थमा के लिए आम बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, आम खाने से हमारी हड्डियां मजबूत होती हैं क्योंकि इसमें जो कैल्शियम होता है वो हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है। फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं कि जो एनीमिया से ग्रसित लोग हैं उन्हें आम खाना चाहिए, उससे उनकी समस्या सॉल्व होती है। दोस्तों, स्किन के लिए भी आम बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, आ, लेकिन आपको मैंने पहले ही कहा था कि आप हमेशा कोई भी फ्रूट हो आप हमेशा लिमिट में खाइए। आप बहुत ज़्यादा आम खाएंगे तो आपके पिंपल्स निकलेंगे, लेकिन अगर आप लिमिट में आम खाएंगे तो आपकी स्किन जो है वो ग्लो करेगी। और अगर आप अपने गूद, जो आम का गूदा है इसे आप अपने फेस पे लगाइए और कुछ देर लगाने के बाद आप फेस धुल दीजिए, इससे आपकी स्किन बहुत ही अच्छी हो जाएगी। आम हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को भी बढ़ाता है। तो ये बातें की थी हमने aamkefayde के बारे में। बहुत से, अब बहुत से लोग पूछते हैं कि आम ठंडा है या गर्म है, तो जी हाँ फ्रेंड्स, आम की जो तासीर होती है वो गर्म होती है। इसीलिए आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप आम खाएं तो इसके बाद या तो आप जामुन खा सकते हैं या फिर आप इसके बाद दूध पीजिए। आप गुनगुना दूध भी पी सकते हैं और आप ठंडा दूध भी पी सकते हैं।
फ्रेंड्स, आपको ये ध्यान रखना है कि आम जब भी खाएं उसके बाद आप पानी नहीं पिए। आम खाना खाने के बाद कभी भी आपको पानी पीना नहीं चाहिए। तो दोस्तों, आम जो है वो हमारे दिल को भी स्वस्थ रखता है। तो आज हमने बात की थी आम के बहुत सारे फ़ायदे के बारे में। तो आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने मेरा चैनल Subscribe नहीं किया है।